हेलो दोस्तों ITI classes by Mahendra sir YouTube channel में आपका स्वागत है। तो हमारा चल रहा था दूसरा चैप्टर आपके आईटीआई बुक का, जिसका नाम है क्या, विभिन्न मानक एवं ट्रेड औजार उसका नाम है। तो उसके अंदर हम औजार पढ़ रहे थे। तो आज का हमारा जो फर्स्ट औजार है वो चलेगा क्या, पोकर। तो देखो पोकर है जिसमें तीन भाग होते हैं, हैंडल होता है, सेक होता है और टिप होता है। और इसको मैं आपको प्रैक्टिकली यहाँ पर दिखाऊंगा भी। तो देखो यहाँ पर ये वाला जो देखो इस तरीके से यहाँ मैंने ये डायग्राम बना रखा है। तो ये है, ये है जो क्या है, पोकर है। तो देखो पोकर में ये वाला जो लकड़ी का जो भाग होता है वो क्या कहलाता है, हैंडल कहलाता है। मैंने डायग्राम पर यहाँ पर दिखा रखा है हैंडल। और यहाँ से लेकर यहाँ तक जो ये मैं अंगुली यहाँ दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो भाग होता है वो क्या कहलाता है, इसमें सेक कहलाता है। ये वाला भाग क्या कहलाएगा, सेक कहलाएगा। और आगे जो ये नुकीला भाग होता है वो क्या कहलाता है, टिप कहलाता है। तो देखो इस तरीके का आपने प्रैक्टिकल में अगर दिखाया होगा या देखा होगा आपने, तो इस तरीके का क्या होता है, ये पोकर है। तो आपको ये आप मैंने यहाँ पर दिखा भी दिया कि पोकर है जो किस तरीके का होता है। तो यहाँ देख लो तीन भाग होते हैं, ये वाला भाग हैंडल कहलाएगा, ये वाला भाग क्या कहलाएगा, सेक कहलाएगा, और आगे वाला भाग क्या कहलाएगा, टिप कहलाएगा। तो ये पोकर का जो डायग्राम है और रियलिटी में पोकर कैसा होता है वो भी मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिया। अब हम चलते हैं कि ये पोकर है जो क्या कार्य करता है और इसकी लंबाई कितनी होती है और कहाँ पर इसका यूज किया जाता है, तो ये हम आज डिस्कस करते हैं। तो आज का हमारा जो फर्स्ट टूल है उसका नाम क्या है, पोकर। तो इस पोकर है तो इसके अंदर आपसे थ्योरी में क्या क्या है, तो इसका फर्स्ट नाम क्या हो गया, पोकर। उसी तरीके से आपसे यहाँ क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इसका, इसे सुम्बी या ब्रोडल भी कहते हैं। इस पोकर के जो अन्य नाम है, इसे, इसे सुम्बी, सुम्बी, इसे सुम्बी व सुम्बी व ब्रोडल, सुम्बी व क्या कहते हैं, ब्रोडल भी कहते हैं, ब्रोडल भी कहते हैं। तो इस पोकर के जो नाम है वो एक तो नाम हो गया आपका क्या, पोकर। दूसरा नाम इसे क्या कहते हैं, सुम्बी भी कहते हैं, और तीसरा नाम इसे क्या कहते हैं, ब्रोडल भी कहते हैं। तो पोकर, सुम्बी, ब्रोडल, ये तीनों ही नाम किसके हैं, इसके नाम है, इस डायग्राम के या पोकर के नाम है। तो पोकर का दूसरा नाम सुम्बी, सुम्बी और ब्रोडल ये भी किसके नाम है, पोकर के नाम होते हैं। तो आपको तीन नाम यहाँ पर ध्यान रखने हैं कि पोकर, सुम्बी और ब्रोडल, ये तीनों किसके नाम है? पोकर के ही नाम है। फिर है कि यह पेचकस से, तो देखो इसकी आकृति आपको किसके समान दिखाई दे रही है? पेचकस के समान दिखाई दे रही है। तो यह पेचकस के समान, यह पेचकस के, पेचकस के समान आकृति वाला, समान आकृति वाला हस्त औजार है, हस्त औजार है। तो देखो इसकी आकृति है जो पेचकस के समान होने के कारण इसके ये किससे मिलती जुलती आकृति वाला है? पेचकस के समान है। तो यह पेचकस के समान आकृति वाला कैसा औजार है? हस्त औजार है। और इस औजार को किस तरीके से यूज लेते हैं? हाथ से लेते हैं। तो इसकी जो इसकी जो आकृति दिखती है वो किसके समान दिखती है? पेचकस के समान दिखती है। फिर है कि इसके जो सेक की लंबाई है वो कितनी होती है? तो इसके सेक की लंबाई, इसके सेक, इसके सेक की लंबाई, सेक की लंबाई 20 सेमी, 20 सेमी होती है। तो इसके जो सेक है, सेक कहाँ से कहाँ तक का भाग है? यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो भाग होता है वो क्या कहलाता है? सेक कहलाता है। और मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का भाग होता है वो भाग क्या कहलाएगा? सेक कहलाएगा। एक बार यहाँ से दिखा देता हूँ आपको, तो ये जो भाग है यहाँ से लेकर यहाँ तक का ये जो भाग होता है वो क्या कहलाता है? सेक कहलाता है। तो इस सेक की जो लंबाई होती है वो कितनी होती है? 20 सेमी क्या होती है? इस सेक की लंबाई होती है। और इसकी जो टिप है, इसकी टिप, इसकी टिप नुकीली तथा पीछे से, पीछे से चौकोर होती है। पीछे से कैसी होती है? चौकोर होती है। जो आपको आकृति में दिख रही होगी कि इसकी जो टिप है वो आगे से कैसी होती है? नुकीली होती है, तथा पीछे से कैसी होगी? चौकोर होती है। फिर है अगला इसमें कि इसका उपयोग कहाँ पर किया जाता है, तो उपयोग में आपको लिखना है, उपयोग के अंदर लिख-, लिखना है इसमें लकड़ी की फिटिंग में, लकड़ी की, लकड़ी की फिटिंग में, लकड़ी की फिटिंग में फिटिंग में पेचों को कसने से पूर्व, पेचों को कसने से पूर्व, कसने से पूर्व मतलब पेचों को क्या करेंगे, कसने से पूर्व पेच के लिए एक क्या बनाया जाता है, छोटा खांचा। पेचों को कसने से पूर्व पेच के लिए एक खांचा बनाने के लिए, खांचा बनाने के लिए पोकर का उपयोग, पोकर का उपयोग किया जाता है, पोकर का उपयोग किया जाता है। तो देखो आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि यहाँ जो है पोकर है, जो पोकर के जो दूसरे नाम है सुम्बी और ब्रोडल किसके नाम है, पोकर के ही नाम है। प्रोट स्टार्टिंग से एक बार वापस रिपीट कर देता हूँ कि पोकर में तीन भाग होते हैं, हैंडल, सेक और टिप। एक बार वापस मैं आपको बता देता हूँ, ये वाला भाग है जो पोकर का क्या कहलाएगा, हैंडल कहलाएगा। ये वाला भाग क्या कहलाएगा, सेक कहलाएगा। और आगे जो नुकीला भाग आपको दिखाई दे रहा है ये क्या कहलाता है, टिप कहलाता है। तो पोकर है उसके अंदर कितने भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं, टिप, सेक और हैंडल। इसे सुम्बी और क्या कहते हैं, ब्रोडल भी कहते हैं। और इसकी आकृति है जो किसके टूल्स के समान होती है, तो पेचकस के समान होती है। और इसके सेक की लंबाई कितने सेंटीमीटर होती है, तो इसके सेक की लंबाई कितनी होती है, 20 सेंटीमीटर होती है। इसकी टिप कैसी होती है, तो आगे से कैसी रहेगी, नुकीली, तथा पीछे से कैसी रहेगी, चौकोर होती है। उपयोग कहाँ पर करते हैं, <coughs> तो इस पोकर का उपयोग लकड़ी की फिटिंग में पेचों को कसने से पूर्व, भाई आप किसी बोर्ड पर पेच लगा रहे हो तो पेच लगाने से पहले क्या है, जैसे आप डायरेक्ट पेच को लगाते हो तो उस पर क्या नहीं, पेच कसने में नहीं आता। तो उसमें क्या करेंगे कि उस पेच को कसने से पूर्व क्या करते हैं, उसमें एक छेद, अगर छोटा सा छेद बना लेंगे तो अपन पेच कस, पेच को आसानी से उस बोर्ड के या लकड़ी के अंदर क्या कर सकते हैं, कस सकते हैं। तो पेच को कसने से पूर्व पेच के लिए एक खांचा बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, पोकर का प्रयोग किया जाता है। तो यह ये है, तो ये पोकर है जो मैंने आपको डिस्कस करवा दिया, तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो ये जो पोकर है वो कंप्लीट यहाँ पर होता है। फिर अगला जो औजार हम पढ़ेंगे उसका नाम है अगला हमारा जो औजार आता है उसका नाम है electrician चाकू, जिसे electrician क्या कहते हैं इंग्लिश में, knife बोला जाता है। तो दूसरा जो औजार है, तो देखो इस तरीके की क्या रहती है, इसमें आकृति रहती है। इस तरीके की जो आकृति है वो किसकी होती है, electrician चाकू की, आपको ध्यान में रखना है। तो मैं आपको प्रैक्टिकली यहाँ पर दिखा देता हूँ कि electrician चाकू है वो कैसा होता है। तो देखो electrician चाकू है वो इस तरीके की आकृति होती है। Electrician चाकू है, इसमें इस तरीके की आकृति है। तो ये इसमें दो ब्लेड होती है, एक ब्लेड तो जिस पर क्या रहती है, धार लगी हुई होती है, और दूसरी ब्लेड है जिस पर क्या नहीं होगी, धार नहीं होगी। इस पर धार तो होगी लेकिन एक ब्लेड पर मामूली धार होगी और दूसरी है जिस पर ज़्यादा पैनी धार होती है। तो electrician knife है, इसके अंदर कितनी ब्लेडें होती है तो आपको ध्यान में रखना है, एक ब्लेड तो ये होती है और दूसरी जो ब्लेड होगी वो ये होगी। तो इस तरीके का जो चाकू है दोनों तरफ से आपको दिखा देता हूँ। ये चाकू है जो क्या है, electrician knife है। तो ये आपने देख लिया होगा। तो ये इस तरीके की आकृति है जो किसकी रहेगी, electrician knife की रहेगी या electrician चाकू की रहेगी। इसको इस तरीके से भी अपने यूज में ले सकते हैं। तो इस तरीके से अपन यहाँ से हैंडल से पकड़ेंगे तो ये एक तरीके से कैसा औजार है, हस्त औजार है। तो electrician knife आप देख चुके हो। अब यहाँ थ्योरी में अपन चलते हैं कि electrician जो knife है वो क्या है, कहाँ पर यूज किया जाता है और किस तरीके से ये अपने यूज में लेते हैं। तो electrician knife है उसमें है तो ये ब्लेड होगी, ब्लेड की संख्या कितनी होती है तो आपको ध्यान में रखना है, ब्लेडों की संख्या कितनी होती है, दो होती है। फिर है electrician चाकू है, तो इसमें थ्योरी में लिखो कि यह दो ब्लेड वाला क्या होता है, यह दो ब्लेड वाला विशेष प्रकार का क्या होता है, चाकू होता है। तो यह दो ब्लेड वाला, दो ब्लेड वाला विशेष प्रकार का, विशेष प्रकार का चाकू होता है। तो देखो मैंने आपको बताया कि यह दो ब्लेड वाला, तो एक ब्लेड ये हो गई, एक ब्लेड ये हो गई, तो यह दो ब्लेड वाला क्या होता है, एक विशेष प्रकार का क्या होता है, चाकू होता है। इसमें एक ब्लेड <coughs> इसमें एक ब्लेड धार युक्त होती है, एक ब्लेड धार युक्त होती है, जिसका प्रयोग, जिसका प्रयोग तारों का, तारों का इंसुलेशन, तारों का इंसुलेशन छीलने में, किया जाता है। तो देखो जिस ब्लेड पर धार अधिक होगी, तो इसमें दो ब्लेड होती है, तो एक ब्लेड पर क्या होती है, धार होती है, तो जिसका उपयोग तारों का इंसुलेशन छीलने के लिए किया जाता है। तो इसमें एक ब्लेड है, तो एक ब्लेड पर आपको देखना है कि धार कैसी है, पैनी है। तो इस ये जो ब्लेड है इस पर धार क्या है, अधिक है। तो इस ब्लेड का जो प्रयोग है वो कहाँ पर करेंगे, अगर अपन को तारों का इंसुलेशन छीलना है तो वहाँ पर किसका यूज करेंगे, इस वाली जो जिस पर धार तेज होती है उसका यूज करना है। तो तेज धार वाली ब्लेड का प्रयोग तारों का इंसुलेशन छीलने के लिए किया जाता है। फिर है दूसरी जो ब्लेड है, दूसरे ब्लेड का प्रयोग, दूसरे ब्लेड का प्रयोग इनेमल्ड, इनेमल्ड तारों का, इनेमल्ड तार आप जानते होंगे जिन पर क्या है, पीवी मतलब एक इंसुलेशन तो होता है लेकिन मोटा नहीं होता, उस तार के ऊपर ही चढ़ा रहता है। इनेमल्ड तार का इंसुलेशन साफ करने के लिए किया जाता है। दूसरे ब्लेड का प्रयोग इनेमल्ड तार का इंसुलेशन, इनेमल्ड तार का इंसुलेशन छीलने के लिए छीलने के लिए किया जाता है। दूसरे ब्लेड का प्रयोग है जो कहाँ पर करेंगे, इनेमल्ड तार का इंसुलेशन छीलने के लिए क्या किया जाता है। और इसमें इसके जो ब्लेड की लंबाई होती है, इसके ब्लेड की लंबाई, ब्लेड की लंबाई, इसके जो ब्लेड होती है, दो ब्लेड होती है, उन ब्लेड की लंबाई आठ सेमी होती है। कितनी होती है, आठ सेमी होती है, आठ सेमी होती है। तो इसके जो ब्लेड होता है उसकी जो लंबाई होती है वो कितनी रहती है, आठ सेमी होती है। तो देखो मैं एक बार आपको नाप कर भी दिखा देता हूँ कि यहाँ से देखो, जैसे इस ब्लेड को नापेंगे अपन तो ये आठ सेमी के लमसम आ रहा है। तो यहाँ से इस ब्लेड की लंबाई को इस तरीके से नापेंगे और वो कितनी आनी चाहिए, आठ सेंटीमीटर के लमसम आनी चाहिए। तो इसके ब्लेड की जो लंबाई है वो कितनी होती है, आठ सेंटीमीटर क्या होती है, इसके ब्लेड की लंबाई होती है। तो मैं एक बार वापस रिपीट कर देता हूँ कि electrician चाकू है तो यह दो ब्लेड वाला क्या होता है, एक विशेष प्रकार का औजार होता है जिसमें एक ब्लेड पर धार अधिक होती है, जिसका प्रयोग कहाँ पर करते हैं, तारों का इंसुलेशन छीलने के लिए किया जाता है। तथा दूसरी ब्लेड है उस पर धार कम होती है, जिसका प्रयोग इनेमल्ड तारों का इंसुलेशन छीलने के लिए किया जाता है। और इस electrician जो चाकू है उसमें ब्लेड की लंबाई कितने सेंटीमीटर होती है, आठ सेंटीमीटर क्या होती है, इसके ब्लेड की लंबाई होती है। तो यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर अगला टूल्स पढ़ते हैं हम, डिवाइडर।